हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल टेक हेल्थ तो दोस्तों टेक हेल्थ में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपके लिए बहुत ही एक जुरूरी वीडियो लेकर आया हूँ जी सीएस के रreलेटड ग्रास्ट सबस्क्राइब कारें क्यों सब्सक्राइब नहीं किर तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो उसके साथ चुम बेलाइकन है उसको भी क्लिक कर लो एक टेस्ट आपडेट्स के लिए टेस्व अपडेट आपका levar graph इसको पहले यूज किया जाता था जो लेवल of consciousness देखने के लिए पेशन के अगर head injury होई या तो इसको लेवल of consciousness देखने के लिए इसको उनिसो चाथर में इसका यूज किया गया था आज जो है इसको intensive care के लिए भी यूज किया जाता है hospitals में, ICU care में तो में इसमें तीन option होता है first होगे I response इसका minimum score जो है एक होता है और maximum जो है चार उसके बाद होगे verbal response verbal response का भी minimum score एक और maximum होगे पॉंच उसके बाद होगे motor response तो motor response का score minimum एक और maximum छे तो GCS minimum score होता है तीन और maximum जो है GCS normal GCS 15 होता है तो GCS देखने से पहले आपने ये चीज़ दियान में रखनी है कि patient cedate तो नहीं है, patient blind तो नहीं है या patient trache customized तो नहीं है, patient intubate तो नहीं है तो ये चीज़ें आपने दियान में रखनी है तो सबसे पहले हो गया eye response तो इसके लिए हमने निमोनिक यूज़ किया ESPN E से eye opening, अगर patient eye open कर रहा है normally तो उसको हम चार score देंगे अगर patient को हमने आवास दी और उसने आँख खोली तो उसके लिए हम उसको तीन नमबर देंगे अगर patient को हमने कुछ दरत दी या तकलीफ दी तो फिर उसने आँखें खोली तो उसके लिए हम उसको दो नमबर देंगे अगर patient बिलकुर response नहीं कर रहा है तो फिर उसको हम एक नमबर देंगे तो फिर हो गया verbal response यह जो word है यह पहले use करने है आपने variable response को explain करने के लिए तो यह निमोनिक जो है आपके mind में बैठा रहेगा यह एक किसम का formula है यह आपने याद रखना है तो उस हिसाब से आप जल्दी जो है assess कर पाऊगे तो O से हो गया oriented अगर patient oriented है अगर आपने उसको पूछा कि आप कहां पे हो तो उसने से ही जवाब दे दिया तो उसके लिए जो है आपने उसको 5 नमबर देने है तो अगर patient confused है C से confused हो गया तो अगर patient confused है आपने उसको पूछा अगर patient hotel में है या patient hospital में है तो वो होटल बता रहा है, तो वो confused है, तो उसको हमने चार स्कोर देने है, फिर हो गया what's, अगर पेशन्ट को आपने कुछ भी पूछा और पेशन्ट ने अलग अंसर दिया, तो उसके लिए आपने तीन स्कोर देने है, उसके बाद हो गया in comparable sounds, अगर पेशन्ट अलग सी आव response, तो इसके लिए हम जो है, निमोनिक यूज करेंगे, count live without fans, तो count live without fans, ये आपने याद रखना है, तो अगर पेशन्ट obey command कर रहा है, तो इसके लिए आपने इसको 6 नंबर देने है, अगर पेशन्ट जो है, टंग बाहर निकाल रहा है, आपके बोलने पे, आपने अगर इस जो है, localized to pain, अगर पेशन्ट को आप जो है, पेशन्ट कुछ चुबा रहे हो, तो वो पेशन्ट बता रहा है, कि ये कौन से एरिय में मुझे पेशन्ट हो रहा है, तो उसके लिए आपने पहुंच नंबर देने है, उसके बाद अगर पेशन्ट को पेशन्ट नहीं हो रहा ह तो उसको जो है, हमने scoring चार देनी है, चार नंबर देने, तो फिर हो गया flexion, flexion जो है, आपने अगर पेशन्ट की abnormal flexion है, तो उसके लिए तीन नंबर देने है, अगर not response है, तो उसके लिए आपने एक नंबर देना है, तो अगर पेशन्ट बिलकुल not responding है, पेशन्ट का कोई response नहीं है तो यहाँ पे आप इसको एक number दोगे तो यह था motor response तो इसके बाद जो है अगर patient की eyes जो है कुछ पहले सी problem है उसको तो blind है जैसे कि blind है अगर patient तो उसको जो हमने not testable लिखना है उसके बाद verbal के लिए अगर patient customized है या फिर intubated है already तो फिर उसके लिए भी हमने not testable लिखना है फिर हो गया अगर motor के लिए patient sedate है या paralyzed है तो उसके लिए भी हमने not testable लिखना है तो दोस्तों उमीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो please नीचे like के button को click कर दो उसके साथ में वीडियो को share भी कर दो whatsapp पे या facebook पे और साथ में हमारे channel को subscribe कर दो हम आपके लिए daily नई health care related video लेक आएंगे thank you